इस वीडियो में हम लोग एक्षाइज 1D कंप्रीट करने वाले हैं तो वन दी करिए में पहला लेक्च्छर है एक्जांपल पहले एक्जांपल कंप्रीट करेंगे दर उसके पात पुरा-पुरा अक्षाइज करेंगे तो आरस एगरबाल का वन दी जो है क्या बोल रहा है कि अच्छा यह जितने भी इसमें जो है वो इर्रैशनल नंबर जो है आपके जो घटा गुना भाग बस यहीं आएंगे उनको यह आपनको सॉल्फ करना है सिंप्लिफाइज करना ठीक है तो आपको एक्जांपल में क्या बोल रहा है कि एड मुझे एड करना ह प्लस सेवन रूट थी और बीच में एड है तो एड का साइंग नहीं होगा और रूट तु मैनस फाइब रूट थी तो दो कैसे इसको आड करेंगे बहुत ही सिंपल है दिखलो यह लिखा मैंने थी रूट टू प्लस सैवन रूट थी ठीक है एड है तो बस प्लस का साइं दिया और रूट टू मैनस फाइब रूट थी चलिए तो एक बास ध्यान दखना कि जब हम लोग आइड करते हैं तो अब आइड करो को तो गदे को जब अगर अगर किसी को कटराइज में चेंज करेंगे तो गदे को गदे के साथ रखेंगे घोड़े को गोड़े के साथ काट तो देखो अब करका को यहां है है कि योच करेंगे है नो तुक्षाइज और यहां करें रूट को लौड शीध है ना था यहां है वह संदो गदै करनान तो 3 गदे आना और यहां पड़ हमारा क्या है कुछ नहीं तो नहीं और एक गदा यहां है तीन प्लस एक इतना होगा चार चार गदे के साथ लिखते हैं उसी तरह से हमारे रूट टू है रूट टू रहेगा तीन और यह एक बस खले इसको जोड़ेंगे तो यह जागा चार और यह रूट टू रहेगा तो फॉर रूट टू हो जागा इस तरह से जोड़ा जैते है बसको लिमा गई कि जरहें चले अब प्लस है अब दिखो देखो प्लस का साइन दिया ठीक अब यहां दो क्या है कि 7 रूट 3 है और यहां माइनस 5 रूट 3 है तो जो बड़ा होता है स अगर यह बड़ा होता तो फिर यहां पर माइनस रसाद्य थे वहीं जो सेवन रूट 3 है और यहां पर 5 रूट 3 है तो 7 में से 5 बैस करेंगे तो हो जाएगा 2 तो 2 लिग दो और यह रूट 3 है तो यह रूट 3 रह जाएगा तो यही हमारा जो है एंसर हो गया इसका बहुत ही